Hello everyone, welcome back to your own YouTube channel जिसका नाम है stay pain free and healthy and this is doctor Jyoti है। आज की वीडियो अबाउट pregnancy का first week क्या होता है, इसमें किस तरीके के symptoms आते हैं, symptoms आते भी तो क्या आते हैं, पेट निकलता है कि नहीं निकलता है, बच्चा कितना बनता है, तो ये सब जानने के लिए आज की वीडियो है। तो चैनल पे नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए and let's start with our video. And video पूरी देखना पसंद आए तो एक लाइक भी करना, कंजूसी मत करना है, सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा, ठीक है। तो let's start with our video. First of all, pregnancy का first week हम कैसे काउंट करते हैं? देखिए, हमेशा आप जाते होंगे जब भी डॉक्टर से डिस्कस करते होंगे, काफ़ी लोगों को आपने देखा भी होगा, pregnancy का first week काउंट होता है आपके लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड के बाद। और उस दौरान तो आप मानिए आप प्रेग्नेंट होते भी हैं, नहीं भी होते हैं, कोई symptoms नहीं आते हैं। बहुत सारी फीमेल्स को पता ही नहीं लगता कि वो प्रेग्नेंट हैं कि नहीं है, because वो ऐसा दौर होता है जिस दौरान आप प्रेग्नेंट नहीं होते हैं, आपकी बॉडी जो pregnancy के लिए अपनी बॉडी को प्रिपेयर कर रही होती है, आपका शरीर खुद को रेडी कर रहा होता है फॉर pregnancy, ठीक है। तो उस दौरान आप प्रेग्नेंट नहीं होते हैं और काफ़ी सारी महिलाओं को कुछ symptoms आने लगते हैं। उनकी pregnancy तो ऑब्वियसली आपके इम्प्लांटेशन के बाद ही हम एक तरीके से बोलते हैं कि आपका फर्टिलाइजेशन इम्प्लांटेशन हो चुका है, और वो होता है आपकी pregnancy की, मतलब सॉरी पीरियड्स के एक दो हफ्ते में, ठीक है। बट जो pregnancy का first week होता है वो आपके पीरियड के तुरंत बाद वाला जो वीक होता है उस दौरान होता है, ठीक है। तो उस दौरान अगर आप कहेंगे कि आप प्रेग्नेंट हैं, आपको पता ही नहीं चलेगा। और जिन लोगों को अपनी एग्जैक्ट ओव्यूलेशन डेट याद रहती है वो इस चीज़ को ध्यान रख सकते हैं कि वो प्रेग्नेंट है कि नहीं है। बाकी तो मैक्सिमम फीमेल्स को पता ही नहीं रहता है कि pregnancy का first week क्या है, कौन सा है, ठीक है। तो अभी हम डिस्कस करेंगे इस दौरान होता क्या है। इस दौरान देखिए अपनी आपकी जो बॉडी है, आपका पेट वेट कुछ नहीं निकलता है इस दौरान, because it's just the initial stage और आपका बच्चा भी नहीं बना होता है। इस दौरान आपकी बॉडी जो है खुद को प्रिपेयर कर रही होती है फॉर इम्प्लांटेशन, ठीक है। तो इम्प्लांटेशन के लिए बॉडी खुद को प्रिपेयर कर रही होती है, यूट्रस अपनी लेयर्स अच्छे से बनाती है ताकि बच्चे को उसमें अंदर से सेफ अच्छे तरीके से एम्ब्रियो को रख रख सके, ठीक है। और ज़्यादा ज़्यादा अच्छी अच्छी मतलब हेल्दी वेसल्स और ये सब तमाम तरीके की चीज़ें आपके शरीर में चलती रहती हैं। हार्मोन लेवल का अप डाउन चलता रहता है, अच्छा एच सी जी हार्मोन बनने लगता है, साथ ही साथ बॉडी अपने आप को प्रिपेयर कर रही होती है। इस इस दौरान आपका पेट नहीं दिखता है और इस दौरान क्योंकि इनिशियल स्टेज है और इस दौरान आपका बच्चा भी जो है ना ही उसका कोई वेट होता है, ना ही कोई लेंथ होता है। जैसे मैंने बताया सिर्फ बॉडी अपने आप को प्रिपेयर कर रही होती है, तो इस दौरान इतना कुछ नहीं होता है। अब बात करेंगे symptoms के। symptoms क्या क्या आते हैं? देखिए, कुछ फीमेल्स को तो symptoms आते हैं, कुछ फीमेल्स को नहीं आते हैं, because आप मानिए एक दो हफ्ते में ही symptoms कुछ फीमेल्स को आते हैं। जैसे कि आपको वेजाइनल ब्लीडिंग हो गई, that means कि आपका इम्प्लांटेशन हो गया, इम्प्लांटेशन हो सकता है। और साथ ही साथ आपका जैसे कभी कभी ब्रेस्ट टेंडरनेस रह सकती है, एरोला जो होते हैं उसमें डार्कनिंग हो सकती है, आपको पेट में हल्का सा माइल्ड क्रैम्पिंग भी हो सकती है, लोअर बैक पेन रह सकता है। तो ये जो कुछ symptoms होते हैं ये कुछ फीमेल्स को होते हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं हर फीमेल को हो, कुछ फीमेल्स को होते हैं। That means के इंडिकेट करता है pregnancy का, बट इतनी जल्दी लोग ध्यान देते नहीं हैं, ठीक है, इसको नॉर्मली समझते हैं, तो इतना उसमें कुछ चिंता वाली बात नहीं है। अगर आपको symptoms नहीं भी आ रहे हैं then it is normal, इसमें इतना लोड नहीं लेना, ठीक है।
तो symptoms की बात करें, जैसे मैंने बताया कुछ फीमेल्स में आते हैं, कुछ फीमेल्स में नहीं आते हैं। ज़रूरी नहीं कि हर सिम्टम हर फीमेल में आए और ज़रूरी नहीं कि हर फीमेल को हर तरीके का सिम्टम आए, ठीक है। कभी किसी में किसी तरीके के symptoms आते हैं, जैसे हमने चार पांच symptoms डिस्कस करें उसके अकॉर्डिंग हर महिला में वेरी करता है। किसी फीमेल्स को थकावट भी बहुत ज़्यादा लगती है, तो जैसे हर महिला में वेरी करता है। अब बात करेंगे हम इस दौरान क्या आपको करना है। इस दौरान आपको पानी ज़्यादा पीना है, ठीक है। इस दौरान पानी आपको क्यों पीना है? क्योंकि आपके जो सर्वाइकल म्यूकस का जो अच्छा HEALTHY रहे और वो स्पर्म को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सके, ठीक है। तो एक अच्छा इन्वायरमेंट प्रोवाइड करने के लिए आपको इस दौरान पानी बहुत ज़्यादा पीना है। आपको फॉलिक एसिड भी लेना है। फॉलिक एसिड तो ऑब्वियसली आप एक दो महीने पहले से ही लेना स्टार्ट कर देते हो, इसमें ऐसा कुछ नुकसान नहीं होने वाला, ठीक है। और आपको रेगुलर इंटरकोर्स करना है, ठीक है। आप सोचिए हर डे में करना है, इसमें मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया तो एक बार आप जाके ज़रूर से ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो इस दौरान आपको इन चीज़ों का स्पेशली ध्यान देना है, कुछ भारी सामान नहीं उठाना है, ज़्यादा भाग दौड़ नहीं करना है और ज़्यादा जंपिंग वम्पिंग अगर स्किपिंग वगैरह कर रहे हैं तो मत करिए, जॉगिंग रनिंग ये सब कर रहे हैं तो मत करिए, ठीक है। Because आपकी बॉडी खुद को प्रिपेयर कर रही होती है। एक्सरसाइज वगैरह कर सकते हैं, वो भी जेंटल एक्सरसाइज करिए, इतना कुछ नुकसान नहीं होने वाला। बट जो जंपिंग की, स्किपिंग की ये सब चीज़ें होती हैं ये आपको नहीं करनी है, ठीक है। और ज़्यादा गर्म चीज़ें भी नहीं खानी है। इस पर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है इम्प्लांटेशन को सक्सेसफुल कैसे बनाए, तो वहीं पर आप जाके ज़रूर से ज़रूर वो वीडियो देखिएगा, ठीक है। तो आपको ये सब चीज़ों का पर्टिकुलर ध्यान रखना है। घर के काम आप कर सकते हैं और कौन से कौन से काम कौन कौन से कौन से काम नहीं करना है, इस पर वीडियो बनाए बजा के ज़रूर देखना, ठीक है। तो हमको सिर्फ इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। अब बात करेंगे कि सबसे ध्यान रखने वाली क्या बात होती है। सबसे ध्यान रखने वाली बात ये होती है कि बहुत ज़्यादा फीमेल्स इसी कन्फ्यूजन में रहती हैं कि ओव्यूलेशन के दौरान रिलेशन कब बनाना है, उससे पहले बना उससे पहले बनाइए, आराम से आसानी से आप कंसीव कर सकते हैं, तो इससे कुछ आपको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। और डिटेल के लिए फिर मैंने <laughs> वीडियो बना रखा है, एक बार जाकर ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। अब बात करेंगे इस दौरान आपको कौन सी कौन सी चीज़ें खानी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये चीज़ें खाएंगे तो आपके बच्चे को अच्छे से इफेक्ट करेगा और उसकी HEALTHY ग्रोथ भी होगी। तो आपको क्या क्या खाना है, आपको सबसे पहले फॉलिक एसिड सप्लीमेंट्स लेने हैं। जैसे मैंने अभी बताया फॉलिक एसिड्स को अपनी डाइट में ज़रूर से ज़रूर शामिल करें। प्लस कैल्शियम लेना है। कैल्शियम के लिए आप दूध, दही और छाछ इन सब का यूज़ कर सकते हैं। और अगर जिन लोगों को दूध सूट नहीं होता वो अदर जो इसके सप्लीमेंट्स होते हैं वो भी ले सकते हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी चीज़ होता है दही। दही में प्रोबायोटिक्स होते हैं जो आपके योनि में जो बैक्टीरियाज होते हैं उनको भी अच्छे वाले बैक्टीरिया की ग्रोथ करते हैं और तो आपके इन्फेक्शन को भी काफ़ी हद तक प्रिवेंट करते हैं। Because infection होने से आप सभी को पता है कि बहुत सारे तमाम तरीके के इश्यूज़ क्रिएट हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको दही को अपनी डाइट में ज़रूर से ज़रूर शामिल करना है। अंकुरित अनाज लेना है। अब अंकुरित अनाज मतलब ये नहीं कि आप उसको बिना फ्राइड करे ले लें, आपको इन्फेक्शन भी हो सकता है। मैंने जैसे पहले ही वीडियो बताया, अनडाइजेशन, कॉन्स्टिपेशन ये सब हो जाता है। अगर आप अंकुरित खाते हैं तो उसको आराम से फ्राई करिए।
सब्जी बना के ले सकते हैं, चाट बना के खा सकते हैं, बट कच्चा नहीं खाइए। कच्चा खाएंगे तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, because constipation तो रहेगा, फिर और प्रॉब्लम होने की संभावना रहती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। Folic acid supplements, milk, protein और साथ ही साथ आपको फ्रूट्स लेने हैं और ग्रीन वेजीज खानी है, सैलमन फ़िश खानी है और ट्राउट फिश, ये दोनों फ़िश अगर आप खाते हैं, नॉनवेज है तो आप सैलमन एंड ट्राउट फिश खा सकते हैं। इसके भी काफ़ी अच्छा हेल्थ बेनिफिशियल होता है ड्यूरिंग pregnancy, ठीक है। ड्राई फ्रूट्स भी खाइए, बट कितनी मात्रा में क्या खाना है उसमें मैं ऑलरेडी वीडियो बनाऊँगी, बनाया नहीं है, अभी बनाना है, तो उससे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। और दालें खाइए, ठीक है, और फ्रूट्स खाइए। अब फ्रूट्स में कौन से फ्रूट्स खाने हैं, जैसे मैंने बताया आपको कच्चा पपीता, कच्चा पपीता नहीं खाना है, पाइनएप्पल ज़्यादा नहीं खाना है, और बस ये तो दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना है, ज़्यादा इतना कुछ टेंशन वाली बात नहीं है। हीमोग्लोबिन के लिए भी आप चुकंदर का जूस या अनार का जूस या किशमिश वगैरह अपनी डाइट में ज़रूर से ज़रूर शामिल करिए, मुनक्का वगैरह, ठीक है। गुड़ खा रहे हैं तो थोड़ी मात्रा में खाइए, ज़्यादा मात्रा में नहीं खाना, ज़्यादा खाएंगे तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। और विटामिन डी लेना बहुत ज़रूरी है, because vitamin D आपके इम्प्लांटेशन को काफ़ी हद तक हेल्प करेगा। तो ये तमाम तरीके की चीज़ें थी कि during first week of pregnancy आपको किन किन चीज़ों का ध्यान देना है और क्या क्या हमारे बॉडी में चेंजेस आते हैं। कुछ फीमेल्स को चेंजेस लगते हैं, कुछ फीमेल्स को चेंजेस नहीं होते हैं। बॉडी अपने आप को प्रिपेयर कर रही होती है, बच्चे का डेवलपमेंट होता नहीं है और यूट्रस अपने आप को रेडी कर रही होती है, ठीक है। तो ये तमाम तरीके की चीज़ें थी। ये आपका pregnancy का first week होता है जिसमें आपकी बॉडी रेडी कर रही होती है खुद को, तो आपको भी उस दौरान रेडी रहना है। और जितनी तमाम तरीके की सारी चीज़ें बताई हैं उनको भी ध्यान रखिए और कंसेप्शन में काफ़ी हद तक हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो होप आप सभी को इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिली हो, because pregnancy का first week हम लोग मेंस्ट्रुएशन के लास्ट डे से काउंट करते हैं और उस दौरान ही काफ़ी सारी फीमेल्स को लगता होगा सीरियसली ऐसे काउंट करते हैं, हाँ जी ऐसे ही काउंट करते हैं, because pregnancy को हमारे जो पीरियड की लास्ट डेट है वहीं से काउंट करेंगे। उसके बाद आपका ओव्यूलेशन, फर्टिलाइजेशन, then आपका इम्प्लांटेशन, तो वो सब एक सीरीज़ चलती आती है और फर्टिलाइजेशन के बाद, इम्प्लांटेशन के बाद ही आपका pregnancy का डिटेक्शन होता है। इसलिए थोड़ा वेट करते हैं कि नेक्स्ट मंथ तक जब तक आपके पीरियड स्किप नहीं होते हैं आप pregnancy टेस्ट तभी करें, because तब टेस्ट करेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे और एचसीजी भी अच्छी तरीके से ग्रो कर गया होगा। एल्स आपको हल्की लाइन आती रहेगी, डार्क लाइन आती रहेगी, तो आप खुद टेंशन में रहेंगे हो क्या रहा है, एक लाइन हल्की आ रही है, एक लाइन डार्क आ रही है, तो टेंशन मत करिए, थोड़ा वेट करिए, then आपकी pregnancy का वन मंथ कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो होप आप सभी को इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली हो। चैनल पर नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए एंड ताकि चैनल को मोटिवेशन मिले और इस तरीके की वीडियोस आपके लिए लाने के लिए। जल्दी मिलेंगे next video, till then take care of yourself and thank you very much for watching. Just let me know in the comment section के वीडियो कैसा लगा, प्लस और किस टॉपिक पे वीडियो बनाना है, ताकि आप सभी की रिक्वायरमेंट पे ही हम लोग वीडियोस बनाएं और आप सभी को नॉलेज मिले, ठीक है। तो जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then पुरानी वीडियोस देख के इन्फॉर्मेशन लेते रहिए। Thank you very much for watching. This is doctor Jyoti.